हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं रोशनी मैम स्वागत करती हूँ आप सभी का यूपी बोर्ड के number one learning platform Vidyakul में। I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को एकदम शानदार और जानदार तरीके से कर रहे होंगे। तो आज लेकर के आ गई हूँ आपके पोएट्री पोर्शन का एक बहुत ही सुहावना और बहुत ही प्यारा सा चैप्टर, क्योंकि इस चैप्टर के ही नाम है rain on the roof, बस इसीलिए इसको बोला मैंने सुहावना, क्योंकि जब जो आपके घर की छत होती है उसमें जब आप बारिश की बूंदों को महसूस करते हैं अंदर से, तो आपको जो सुकून मिलता है ना, सुकून भरा, वही सारी चीज आज हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। जैसा कि पोएट का नाम यहाँ पे दिया हुआ है क्या, कोट्स किनी। तो ये जो कविता है rain on the roof, ये कोट्स किनी जी की कविता है, ठीक है। तो आपको पोएट इंट्रोडक्शन बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ याद रखना है कि rain on the roof जो ये कविता है ये किसकी है, कोट्स किनी जी की। अब इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं वो देखते हैं। इसमें हम देखो पूरे चैप्टर की पूर्ण व्याख्या पढ़ेंगे, यानी कि जितना भी पूरा चैप्टर होगा उसका कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, सारांश पढ़ेंगे, बाद में समरी पढ़ेंगे चैप्टर की, शॉर्ट में आपको बताएंगे, केंद्रीय विचार बताएंगे, सेंट्रल आइडिया जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, पोयम से आपका सेंट्रल आइडिया जरूर आता है, इसलिए सेंट्रल आइडिया बताएंगे, और प्रश्न उत्तर। यानी मान के चलो कि आपका पूरा जितना होल चैप्टर है ना, पूरा का पूरा चैप्टर वो आपको पूरी एक वीडियो में कंप्लीट मिलेगा, इसीलिए एंड तक बने रहिएगा। तो हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं। तो बेटा देखो, ये जो बेसिकली ये जो चैप्टर है ना rain on the roof, मैंने बता दी कोट्स किनी जी की कविता है, ठीक है। अभी ये जो कविता है देखो, ये स्टेंजा वन है, ये शुरू कहाँ से होती है, क्या कैसे होता है वो समझते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहला स्टेंजा जो यहाँ पे दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, when the humid shadow hover. यहाँ पे जो ये ह्यूमिड शैडो दी हुई है ना, ये ह्यूमिड शैडो, यहाँ पे पता है बात किसकी हो रही है, यहाँ बात हो रही है जो ह्यूमिड मतलब जानते हो कि थोड़ा सा मतलब वो आर्द्र सा मौसम, आर्द्र छाया, ह्यूमिड शैडो मतलब आर्द्र छाया दिया है। When the humid shadow hover over all the starry spheres, मतलब बोल रहा है कि जब पूरे स्टारी स्फीयर्स यानी आकाश में, यहाँ पे जो सितारों से भरा आकाश होता है, आसमान होता है, उसकी बात हो रही है कि जब आकाश मतलब सितारों से भरे आसमान में जब ह्यूमिड स्फीयर्स आ जाते हैं, यानी कि काले काले बारिश वाले बादल, यहाँ पे काले बादल जो बारिश से भरे हुए होते हैं उनकी बात हो रही है कि जब स्टारी स्फीयर्स में यानी कि तारों भरी रात में जब उनके बीच में क्या आ जाते हैं, काले काले बारिश वाले बादल आ जाते हैं, एंड the melancholy darkness, और चारों तरफ क्या हो जाता है, काला काला अंधकार छा जाता है। क्या होता है, चारों तरफ अंधकार छा जाता है। Gently whips in rainy tears, तो जो बारिश की बूंदें होती है ना वो बहुत सुकून भरी होती है, यानी अंदर से उनका जो मतलब मूवमेंट जो वो होता है ना बारिश का, वो बहुत ही प्यारा होता है। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed.
तो यहाँ पे जो कवि है वो अपने जो बेड है इनका पड़ा हुआ है, इनका जो कमरा है वो एक कॉटेज में ही रहते हैं और इनका जो रूम है उसके जस्ट बाहर बालकनी है और वहां पे क्या हो रहा है, बारिश हो रही है। तो जो बारिश की बूंदें हैं वो छत पे गिर रही हैं, तो उसकी आवाज इनको महसूस हो रही है। तो ये बहुत प्यारे तरीके से बता रहे हैं कि मैं अपने पिलो को कस के पकड़ के लेटा हुआ हूँ और मुझे बहुत ही प्यारे तरीके से क्या है, आवाज सुनाई दे रही है। क्या हो रही है, मुझे बहुत ही प्यारे तरीके से जो बारिश हो रही है उसकी आवाज सुनाई दे रही है। तो ये उसको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे कोई ब्लेसिंग्स दे रहा हो, यानी कि यहाँ पे जो रेन ड्रॉप्स की कंपैरिजन किया उन्होंने कहा, कहा है कि बारिश की बूंदें मुझे ऐसे लग रहा है जैसे ब्लेसिंग यानी आशीर्वाद दे रही हूँ। And lie listening to the patter of the soft rain overhead, और ये क्या है, कह रहे हैं कि जो बारिश की बूंदें हैं मेरे ऊपर गिर रही हैं, इनकी सुहावनी आवाजों को, यानी कि जो टिप टिप करके पानी गिरता है उसकी आवाजों को मैं सुन पा रहा हूँ, महसूस कर पा रहा हूँ। अब हम इसकी पूर्ण व्याख्या, संपूर्ण व्याख्या देखते हैं। मैंने क्या बताया आपको, ठीक है, <clears throat> क्या दिया हुआ है। कवि कह रहे हैं कि जब आर्द्र छाया मंडराती है, यानी यहाँ पे आर्द्र छाया का तात्पर्य काले बादल से जो पानी से भरे होते हैं। मैंने आपको शुरुआत में भी बताया कि आर्द्र छाया का मतलब काले काले बादल जो बारिश के पानी से भरे होते हैं। कवि कह रहे हैं कि जब आकाश में इन बादलों से भरा होता है और नमी से भरे होते हैं, पानी से भरे होते हैं, बारिश लाने वाले होते हैं, तब ऐसे बादल आकाश में मंडराते हैं। तो कुल मिलाकर तारों वाले गोल तारकीय गोले को संदर्भित किया जा रहा है जो रात के समय आकाश तारों से भरा होता है, यानी कि ये आकाश जो तारों से भरा होता है, यहाँ पे उसको बोला जा रहा है तारकीय गोला। उस समय आकाश में नमी से भरे <coughs> भरे बड़े बड़े बादल उमड़ घुमड़ कर रहे हैं और आकाश में गिरनी आंसुओं जैसी वर्षा की बूंदों से रात को दुखद अंधकार में मिट जाता है। यानी कि <clears throat> यहाँ पे जो अंधकार है उसको दुख बताया गया और रेन ड्रॉप्स को उसका क्या बताया गया, रामबाण बताया गया है कि जैसे बारिश होना शुरू होती है वैसे क्या होता है, जो ये अंधकार होता है, सन्नाटा होता है, ये खत्म हो जाता है। कवि वर्षा की बूंदों की तुलना आंसुओं से कर रहे हैं। क्या है कवि, देखो वर्षा की बूंदों की तुलना किससे कर रहे हैं, वर्षा की बूंदों की तुलना आंसुओं से कर रहे हैं। ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है बेटा। और वह कहते हैं <clears throat> कि जो अंधेरा आकाश में बहुत उदास प्रतीत होता है, ऐसा प्रतीत होता है जैसे वह कह रो रहा हो और वर्षा की बूंदें उसके द्वारा बहाए गए आंसुओं, यानी कि बता रहे हैं कि आकाश में जो ये अंधकार छाया हुआ है वो उदासी है और उस उदासी में जो ये बारिश हो रही है ये क्या है, उसके आंसू हैं। वह कहते हैं कि अपने कमरे, कॉटेज चैम्बर का मतलब होता है शयन कक्ष जहाँ पे आराम किया जाता है, बिस्तर पर लेटना और छत पर गिरने वाली बारिश की बूंदों से होने वाली आवाज को सुनना एक आशीर्वाद की तरह है। मैंने जैसा कि बताया कि कवि ये जो बहुत ही प्यारे तरीके से इस चीज को एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वो आराम से अपने चैम्बर में लेटे हुए हैं और आराम से उन आवाजों को सुन रहे हैं। फिर आगे देखिए, ये नेक्स्ट स्टैंजा है, क्या बोल रहा है? Every twinkle of singles have an echo on the heart. हर बूंद पे, मतलब हर बूंद जो भी बूंद गिर रही है धरती पर, उनके दिल में एक अजीब सी हलचल बता रही है, ठीक है, अजीब सी हलचल मचा रही है। Thousand dreamy fancies into the busy being start. और क्या है, ये इन बारिश की बूंदों की आवाज सुन के उनके दिमाग में, उनके मतलब ये जो व्यस्त दिमाग उनका था, व्यस्त दिमाग था, उसमें कई तरह के हजारों सपने आने शुरू हो जाते हैं, हजारों यादें उनकी ताजा होनी शुरू हो जाती हैं। फिर क्या है, and thousand recollection weave their air threads into the room. और क्या है, बोल रहा है कि हजारों उनकी पुरानी यादें, जैसे हवा का बहाव खिड़की से अंदर आ रहा है, उसी हिसाब से वो भी उनके पास आ रही है। As I listen to the patter of the rain upon the roof, जब भी मैं क्या हूँ, क्या कह रहा है, जब भी मैं कैसे आ रही है, कैसे यादें आ रही हैं, जब वो, जब भी वो क्या है, बारिश की बूंदों की गिरने की आवाज जो है वो सुन रहे हैं, ठीक है। अभी हम इसकी व्याख्या देखते हैं क्या है। कवि अपने घर की छत पर गिरती बारिश की बूंदों को सुनकर अपनी भावनाओं को व्यक्त कर रहे हैं। वह कहते हैं कि खपरैल की हर झनकार दिल में गूंजती है। खपरैल पता है क्या होता है? खपरैल अगर आप लोगों ने सुना होगा तो गांव में जो छप्पर डाल के रखते हैं, छप्पर वो रहता है लकड़ी का, लकड़ी लकड़ी रहती है, उसमें घास फूस लगा के रखते हैं, पन्नी लगा देते हैं देश का, वो सारी चीजें लगाते हैं ना, उसको खपरैल बोलते हैं, ठीक है। अगर आपने सुना होगा, और आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आपकी इस तरफ क्या बोलते हैं। मेरी तरफ तो खपरैल खप्पर बोला जाता है, आप मुझे बताना कि आपकी तरफ क्या बोलते हो, खपरैल से आप क्या समझते हो, ठीक है। जब भी वो छत पर गिरती हुई बारिश को सुनता है तो ध्वनि उसके दिल में दोहराती है और उसके सपने में उसके पास कई अलग-अलग काल्पनिक कल्पनाएं होती हैं। वह आगे कहती हैं कि छत पर गिरती बारिश की यह आवाज उनके मन में कई अलग-अलग सपने पैदा कर रही है। उससे अतीत की कई याद आती है जो सपने के रूप में उसके दिमाग में लौट आती है। तो वह कहता है कि जब वह छत पर बारिश की आवाज सुनता है तो उसके मन में कई नए सपने आते हैं और अतीत की कई सपने के रूप में वापस आ जाती हैं, यानी अतीत की कुछ यादें उसके वापस आ जाती हैं जब भी वो बारिश की बूंदों की आवाज सुनता है। Now come to the third stanza.
अब ये क्या कह रहा है, अब देखो पुरानी यादें ताज़ा हो रही, तो देखो पोएट यहाँ पे बड़े हो चुके हैं तो उनकी पुरानी यादें ता, ताज़ा हो रही, तो इस स्टैंजा में उनको उनकी मदर की याद आ रही, कैसे उनकी मम्मी उनके पास रहती थी, कैसे उन्हें खिलाती थी, उन्हें प्यार करती थी, ये सारी चीज़ याद हो रही है। हालांकि अब जो पोएट की मदर है वो है क्या है, इस दुनिया में नहीं रही है, यानी उनकी मृत्यु हो चुकी है। तो पोएट को वही सारी चीजें याद आ रही हैं। क्या कह रहा है, now in memory comes my mother as she used in years ago. बोल रहा है कि अब मुझे क्या याद आ रहा है, मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। क्या आ रही है, मुझे मेरी माँ की याद आ रही है जो कई दिनों पहले, कई सालों पहले क्या थी, गुजर गई थी। To regard the darling dreamers erase she left them to till the dawn. बोल रहा है इनको ये अपनी माँ के लिए क्या है, कह रहे हैं, कह रहे हैं वो मेरी डार्लिंग ड्रीमर्स थी, यानी कि हर समय मेरे सपने में आने वाली थी। और क्या कह रहा है कि जब भी उन-, जब उन्होंने मुझे छोड़ा तो वो हर बार मेरे सपने में वो आती थी। Oh I feel her fond look upon me as I listen to their the refrain. बोल रहा है कि जब, जब भी मैं परेशान हुआ हूँ तो वो अपने घुटने मोड़ के बैठ जाती थी और मैं उनके क्या करता था, अपना पैर जो, अपना सर जो है उनके पैर में रख लेता था, वो मेरे बालों को सहलाती रहती थी और मैं ऐसे क्या था सो जाता था वहीं पे और अब बारिश की बूंदें सुनता रहता था। Which is played upon the silence by patter of the rain. जैसा कि मैंने बताया कि बारिश की बूंदें सुनता रहता था और मुझे वो पल क्या लगता था, बहुत सुहावना लगता था। और वैसे भी माँ की गोद में तो जन्नत होती है, तो माँ की गोद में मतलब एक अलग सा सुकून होता है। मतलब मेरा भी पर्सनली यही है कि जब मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती हूँ, मतलब मुझे कुछ समझ नहीं आता, मैं दुनिया के उससे परेशान हो जाती हूँ, तो कुछ नहीं करती हूँ, मम्मी के पास जाती हूँ और जाके बस उनको लिपट जाती हूँ कस के, तो एकदम मतलब एकदम ऐसा लगता है कि सारी दिक्कत खत्म। तो वो वाली वाइब जो आती है ना मम्मी के पास, मतलब वो अलग सी होती है, मतलब बहुत अच्छा फील होता है। मतलब एक बार आप लोग करके देखना, मतलब जो अंदर से फील होता है ना मम्मी के पास बैठ के, सच में बहुत बेस्ट फीलिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ कवि अपनी माँ का परिचय देते हुए कहते हैं कि वह अपनी माँ का सपना देख रहे हैं, जैसा कि उन्होंने पिछले श्लोक में कहा था कि बारिश अश-, अतीत की यादें दिलाती है, तो अतीत में उनकी माँ की भी यादें दिला रही है, ठीक है। यहाँ उनकी माँ की याद अब जो जीवित नहीं है, यानी उनकी मृ-, मृत्यु हो चुकी है। पहले तो वह उसे बहुत प्यार करती थी, अपना लाडला समझती थी और दिल ढलने तक सोने देती थी और मीठे मीठे सपने देखती थी। कवि को अभी भी महसूस हो रहा है कि उसकी माँ उसे देख रही है जब वह अपने कमरे की <clears throat> छत पर गिरती बारिश की बूंदों से बना गाना सुन रहा है। बारिश की आवाज उसे अपने अतीत को अपने वर्तमान से जोड़ने पर मजबूर कर रही है, यानी बारिश की बूंदें जो हैं वो क्या कर रही हैं, जो कवि है उसके अतीत को उसके आज से जोड़ने की कोशिश कर रही हैं। यही कारण है कि कवि अपने कमरे की छत पर बारिश की बूंदों की आवाज से द्रवित हो जाता है, यानी कि मतलब मन उसका बहुत विचलित हो जाता है और परेशान हो जाता है। जब भी वह आवाज सुनता है तो उसके अतीत की यादें ताजा हो जाती हैं और उसे अपनी माँ की याद आ जाती है। माँ की याद किसको नहीं आती? सबको आती है। यहाँ जैसे कवि को आ रही है कि जैसे कि वो बारिश की बूंदें सुन रहे हैं तो उनको अपनी माँ की याद आ रही है। आगे देखते हैं, अब समझते हैं समरी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं अपना शॉर्ट में सारांश बताऊंगी, तो चलो वो देखते हैं अब समरी क्या है इस चैप्टर की, ठीक है। देखो क्या दिया हुआ है, the rain on the roof talks about the poet's varied reaction to the sound of raindrops falling on the roof of his house. मतलब ये जो कविता है ये बोल रही है, जो rain on the roof कविता है ये अपने घर की छत पर गिरने वाली बारिश की बूंदों की आवाज पर कवि की विविध प्रतिक्रियाओं के बारे में बात कर रही है, यानी कवि जैसे कैसे सोच रहा है, क्या कह रहा है, वो सारी चीजें बात कर रही है। He says that the rain drops at the night are like tears shed by sad at dark night. मतलब बोल रहा है कि ये रात के समय जो बारिश हो रही है, यानी जो रात का अंधकार है यहाँ पे उदासी दिखा रहा है, और जो बारिश की बूंदें गिर रही हैं वो उसके आंसू दिखा रही हैं। He loves to lie in the bed and hear rain falling on the roof. उसको पसंद है बेड पर लेते लेते बारिश की आवाज, मतलब बारिश की बूंदों के गिरने की आवाज सुनना, बिकॉज क्योंकि it gets back sweet memories of the past, क्योंकि उसे जो उसकी पुरानी अतीत की जो कुछ सुहावनी और प्यारी प्यारी यादें हैं वो वापस आ जाती हैं। He says that the sound of rain drops helps him to fall asleep and give sweet dream. वो कह रहा है कि जो बारिश की बूंदें गिर रही हैं ना, वो उसको सोने के लिए और बहुत प्यारे प्यारे सपने दिखाने के लिए क्या है, काबिल है। He has memories of his loving mother. उस बारिश की बूंदों में उसकी माँ की प्यारी प्यारी यादें हैं। Would put them to sleep, जो कि उसे सोने में सहायता करती हैं। क्या करती हैं? जो कि उसको सोने में सहायता करती हैं। ठीक है, अभी आगे देखते हैं। अब इसका सेंट्रल आइडिया हम समझते हैं। ठीक है, सेंट्रल आइडिया क्या है, इसका केंद्रीय विचार क्या है। चलो, central idea of this poem क्या दिया हुआ है। The theme of the poem is the healing power of rain. ये जो सेंट्रल आइडिया है इस कविता का वो ये है, जो बारिश की हीलिंग पावर है, यानी जो बारिश की सुहावनी याद है उस पर है। The musical sound of raindrops falling on the rooftop at night has the ability to receive sweet memories. बोला है जो ये म्यूजिकल साउंड है रेन ड्रॉप्स का, जो कि इसके देखो ये होता है खपरेल, खप्पर जिसकी बात हो रही है, तो इसके ऊपर क्या है, रात में गिर रहा है और ये इतने काबिल है कि इसके जो प्यारी प्यारी मेमोरीज, स्वीट मेमोरीज है जो वापस आ रही हैं। Rouse fancies otherwise busy mind, मतलब जो हमारा दिमाग क्या होता है ना, पूरा दिन काम करते इतना बिजी हो जाते हैं ना, किसी चीज के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिलता, लेकिन जब बारिश की बूंदें सुनो तो वो अंदर से एक सुकून का प्रतीक देती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही बातें हो रही हैं। The rain the soothes and comforts and overworked mind by talking it back it lovely past. बोल रहा है कि ये जो बारिश की बूंदें रूफ टॉप के ऊपर गिर रही हैं, ये सुहावनी और प्यारी प्यारी यादों को ताजा कर रही हैं, प्यारी, और जो हम हमारा दिमाग पूरा एकदम काम कर करके भर गया है उसको भी खाली कर रही हैं। पास्ट की कुछ पुरानी यादें बहुत अच्छी अच्छी उनको अभी ताजा कर रही हैं। इसको जरूर से लर्न कर लीजिएगा because it's very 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 important, क्योंकि ये एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। क्या एग्जाम में ये हंड्रेड परसेंट आएगा, तो इसको जरूर याद कर लेना, ठीक है। अब हम लोग आगे क्या देखने वाले हैं, क्वेश्चन आंसर, <clears throat> ठीक है। एनसीईआरटी बुक्स में आपने जितने क्वेश्चन आंसर्स दिए हुए हैं वो देखते हैं। पहला क्वेश्चन आंसर जो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, what do the following phrases mean. In phrases का मतलब क्या है, जो ये फ्रेजेस दिए हुए हैं इनका मतलब क्या है। देखो ह्यूमिड शैडो, मैंने बता दिया ह्यूमिड शैडो का मतलब क्या होता है, आर्द्र छाया। तो देखो यहाँ पे आंसर में दिया है humid shadow refer the dark clouds which are full of water, मतलब इसका मतलब है काले बादल जो पानी से भरे हों। दूसरा है स्टारी स्फीयर, स्टारी स्फीयर मैंने बता दिया है क्या, तारों से भरा गोला। तो देखो इससे क्या refers the sky of at night which full of stars, मतलब ये रात की बात हो रही है जो तारों से भरी होती है। फिर है वाटर ब्लेज, ब्लेज का मतलब यहाँ पे क्या है, ब्लेजिंग, यानी कि जो रेन ड्रॉप्स जो ब्लेजिंग की तरह प्रतीत हो रही हैं ये उसके बारे में। फिर क्या a thousand dreamy fancies into the busy start, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है people start having various sweet dreams, यानी यहाँ पे जो बारिश की बूंदें सुनी जा रही हैं तो कई हजारों जो पुरानी यादें हैं, प्यारी प्यारी मेमोरीज है वो वापस आ रही है, तो उसकी बात हो रही है यहाँ पे। A thousand recollection weave that air thread into the room, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि जब लोग सोते हैं तो उनको उनकी पास्ट यानी उसकी पुरानी जो मेमोरीज रहती हैं उनकी पास्ट की, वो वापस आ रही हैं उनके सपनों के रूप में। किसकी, उनकी पुरानी यादें उनके सपनों के रूप में सामने आ रही हैं। क्लियर, ओके। फिर है what does the poet like to do when it's rain, मतलब बोल रहा है पोएट क्या पसंद करते हैं जब बारिश हो रही होती है। तो जब बारिश हो रही होती है the poet likes to lay in the bed, तो पोएट जो है बेड पर लेटना और बारिश की बूंदें जो छत पे गिर रही हैं उसको सुनना अपने रूम पर लेटे लेटे, ये पसंद करते हैं, जैसा कि मैंने आपको पोएम एक्सप्लेन करते टाइम बता ही दिया था, ठीक है। फिर क्या है, <clears throat> What is the single major memory, बोल रहा है कि वो सिंगल मेजर मेमोरी क्या है that comes to the poet, जो पोएट के दिमाग में आई है। What are the darling dreamers, यहाँ पे डार्लिंग ड्रीमर्स का क्या मतलब है, तो देखो the poet has memory beloved the mother, यहाँ पे जो एक सिंगल मेमोरी के बारे में बात हुई है वो उनकी माँ के बारे में है। व्हेन ही वाज चाइल्ड, जब वो छोटे बच्चे थे तो बता रहे हैं she would put him in his siblings to the bed and allow them to sleep till late. तो क्या कह रहे हैं, जब वो छोटे थे तो वो क्या करती थी उनकी मम्मी उनके भाई बहनों के साथ उन्हें बेड पर देर तक सोने देती थी। They had sweet dreams their sleep darling dreamers. तो क्या बोल रहा है, वो सुहावने प्यारे प्यारे जो सपने देखते थे उसको डार्लिंग ड्रीमर्स बोला गया। ये यहाँ पे दिखा रहे हैं पोएट एंड हिज सिबलिंग्स, मतलब जो कवि थे और उनके भाई बहन, सिबलिंग्स का मतलब होता है भाई बहन, मतलब चचेरे ममेरे और सगे भाई बहन, तो सब सिबलिंग्स में आ जाएंगे। व्हेन दे वर चिल्ड्रन, जब वो छोटे थे, and they had sweet dreams, तो इनको क्या थे, बहुत ही सुहावने और प्यारे प्यारे सपने आते थे। They were loved by their mother, वो अपने माँ के द्वारा बहुत प्यार किए जाते थे, तो इसीलिए यहाँ पे उनको क्या बोला जाता था, डार्लिंग बोला जाता था। ठीक है, फिर क्या है next question, is the poet now a child, क्या कवि, जो कवि है वो अब भी बच्चा है? Is his mother still alive, क्या उसकी माँ अब भी जिंदा है, ये पूछ रहा है। तो नहीं, now the poet is not a child, नहीं, जो पोएट है वो अब बच्चा नहीं है, अब वो बड़े हो चुके हैं और उनकी माँ जो है उनकी क्या हो चुकी है, मृत्यु हो चुकी है। क्या हो चुकी है, उनकी माँ की मृत्यु हो चुकी है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास में इतना ही था। ये rain on the roof बहुत ही प्यारा चैप्टर था, एकदम मन लगा के देखिए पढ़िएगा, एक एक लाइन को बहुत ही आराम से मैंने समझाया है और आई होप आपको क्लास समझ आई होगी, पसंद आई होगी। बेझिझक होके आराम से आप लोग क्लास देखिए, ठीक है। देखा आप लोगों ने क्लास को, जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन खाली, आराम से डाउट पूछो, हर डाउट का रिप्लाई आपको मिल जाएगा, ठीक है। और ऐसी मजेदार और शानदार क्लासेस के लिए हमारे चैनल को फॉलो कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करिए और कमेंट करके बताइए आपको क्लास कैसी लगी। तो बेटा मिलती हूँ आपसे इसी तरह शानदार सी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ख्याल रखिए। राधे राधे मेरे प्यारे बच्चों।